Hello guys, welcome to my channel at vlog bikash. So आज हम लोग करने वाले हैं Grey hair coverage. सो देख सकते हैं कैसा है result. So let's start the video. So पहले हम लोग करेंगे चार parting, profile and radial. Then हम लोग यूज़ करेंगे Majirel का dark brown तीन नंबर कलर। सो इसका जो mixing रेशियो होगा वो होगा one is to one and half, मतलब फिफ्टी एम एल अगर हम लोग कलर लेंगे तो हम लोग seventy five M L developer लेंगे, मतलब full tube colour then seventy five M L oxidant developer. So हम लोग ट्वेंटी का डेवलपर लेंगे क्योंकि वाइट हेयर को कवर करने के लिए हमेशा ट्वेंटी का डेवलपर यूज़ किया जाता है। सो, ये हुआ हम लोग का फुल ट्यूब कलर। इसके साथ हम लोग seventy five M L oxidant लेंगे। सो, इसको हम लोग मिक्स कर लेंगे। सो, इसको हम लोगों को सही से मिक्स करना है जब तक लाइक पेस्ट ना बन जाए। So let's start the application. So पहले हम लोग करेंगे जो हम लोगों ने सेक्शन बनाया है प्रोफाइल एंड रेडियल, उस सेक्शन में हम लोग पहले कलर करेंगे। ये एक तरीके से सेपरेट किया जाता है सेक्शन को कलर एप्लीकेशन करके। सो हम लोग पहले चार सेक्शन को कलर करेंगे, उसके बाद स्टार्ट करेंगे हम लोग फ्रंट एरिया से। सो फ्रंट एरिया कलर करने से पहले आप कलर का जो कलर क्लींजर आता है वो आप लोग client का फेस का सामने एप्लीकेशन कर दीजिएगा, जिससे कलर अगर client का फेस का सामने थोड़ा सा भी लग जाए तो वो दिखेगा नहीं, रिमूव हो जाएगा आसानी से। सो, इसको करेंगे हम लोग सामने से पहले कलर करेंगे। पहले हम लोग सामने का कलर करेंगे, सामने का एरिया कवर हो जाए। सो then हम लोग हॉरिजॉन्टल सेक्शन लेके कलर करेंगे। सो, एक बार सामने का कंप्लीट हो जाए then हम लोग पतला पतला सेक्शन निकालेंगे। सो, पहले हम लोग नीचे स्ट्रोक मारेंगे, उसके बाद ऊपर ऊपर स्ट्रोक करेंगे। सो, ये पहले हम लोग tuchup जैसा करेंगे। सो, पहले हम लोग हॉरिजॉन्टल सेक्शन से कलर करेंगे। यहाँ पे हम लोगों को टी टी आई करना है, मतलब टेक टू इमीडिएटली। सो आप लोग ऐसे भी कर सकते हैं, एक सेक्शन में कलर लगा के उसको तुरंत उसका साथ इमल्सीफाई करते हुए पूरा लेंथ तक कर सकते हैं, या फिर मेरे जैसा कर सकते हैं, एक सेक्शन कंप्लीट करके, जैसे मैंने कर रहा हूँ। जे एक सेक्शन को हम लोग पहले कंप्लीट करेंगे, पहले रूट में कलर करेंगे, then हम लोग लेंथ में करेंगे।
सो, ऐसे करके करना है। सो, जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइए कैसा हुआ है। सो, ऐसे करके हम लोगों को करना है। कलर को प्रॉपर इमल्सीफाई करना है, हमेशा चेक करते हुए रहना है, कहीं भी हेयर को कलर करने से छोड़ना नहीं है। सो, एक एक साइड का जब हेयर हो जाए सो देन हम लोग तुरंत उसी हेयर को लेंथ में भी एप्लीकेशन कर देंगे। रूट से कोम करते हुए एक हॉरिजॉन्टल सेक्शन को लिफ्ट करेंगे, देन उसको लेंथ तक कलर कर देंगे, क्योंकि client ने बहुत दिन पहले कलर किया था, शायद बहुत दिन पहले कलर किए होंगे। सो कलर बहुत ज़्यादा निकल चुका है, वाइट बहुत ज़्यादा दिख रहा है, तो हम लोग इसको ग्लोबल करेंगे। सो, ये मैं डार्क कलर कर रहा हूँ, इसलिए मैंने पहले रूट पे किया है। अगर मैं ये कोई फैशन कलर करता तो पहले हम लोग मिड लेंथ कलर करते हैं, फिर रूट, फिर लेंथ। सो, उसका भी मैं एक वीडियो बना दूंगा, उसको बाद में दिखाएंगे। सो, पहले हम लोग, ये होता है ग्रे हेयर। ग्रे हेयर के टाइम में आप पहले रूट में कीजिएगा, उसके बाद लेंथ में कीजिएगा, मतलब एक ही साथ कीजिएगा। रूट कंप्लीट हो, हो जाए उसके बाद लेंथ, क्योंकि इसमें कोई कलर लिफ्टिंग का कोई चांसेस नहीं है। जे हम स्कल्प में ज़्यादा देर कलर रख देंगे तो वो लिफ्ट होके थोड़ा लिफ्टिंग हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। सो ये डार्क कलर है, इसलिए मैंने पहले रूट पे कलर किया है, उसके बाद लेंथ में। सो मीडियम साइज सेक्शन लेके हम लोगों को रूट से कॉम करते हुए लेंथ में कलर को एप्लीकेशन करना है। सो ये अगर फैशन कलर होता तो क्या होता, रूट में कलर जल्दी मैंने पहले एप्लीकेशन करने से वो जितना टाइम जाता वो कलर लिफ्ट हो जाता। मतलब जैसे मान लीजिए अगर आपने सिक्स पॉइंट सिक्स टू का कलर किया है या सिक्स लेवल का कोई कलर किया है तो वो कलर आपको सिक्स लेवल से भी थोड़ा ऊंचा तक लेवल तक दे देगा ज़्यादा देर रहने से। सो, इसीलिए जब भी फैशन कलर किया जाता है तो पहले मिड लेंथ में करते हैं, उसका बाद रूट में करते हैं, उसके बाद लेंथ में करते हैं। सो, ऐसे करके हम लोग एक साइड का हेयर को सेक्शन को कंप्लीट करेंगे और यही सेम टेक्निक से पूरा हेयर को हम लोगों को करना है।
इमल्सीफाई आपको बहुत अच्छा तरह से करना है, क्योंकि ये कलर अगर कहीं लगेगा नहीं तो कहीं पे कलर आएगा नहीं। सो, इसलिए आपको इमल्सीफाई बहुत अच्छे से करना है। थोड़ा टाइम लेके बहुत अच्छे से इमल्सीफाई कीजिए, बीच बीच में कोम कीजिए जिससे हेयर पूरा हेयर में कलर को एप्लीकेशन हो जाए, कोई भी हेयर छूटे नहीं। सो, हम लोग दूसरा साइड भी वैसे करेंगे, पहले आउटसाइड को कर लेंगे। आउटसाइड करने का पहले बेनिफिट यही है कि आप अगर सेक्शन निकाल के कलर कर रहे हैं तो वो client का फेस का सामने नहीं जाएगा। अदरवाइज़ आप अगर हॉरिजॉन्टल सेक्शन लेके लेके कलर कीजिएगा तो वो देखिएगा client का थोड़ा सामने सामने आ जाएगा, डार्क स्पॉट जैसा दिखने लगेगा। इसलिए पहले हम लोग आउटसाइड को कलर करेंगे, उसके बाद हॉरिजॉन्टल सेक्शन लेके लेके बीच बीच में कलर करेंगे। सो आउटसाइड का हो गया एप्लीकेशन। Then हम लोग सो हम लोग एक एक छोटा छोटा हॉरिजॉन्टल सेक्शन निकालेंगे। पतला पतला ही सेक्शन लेंगे, ज़्यादा मोटा नहीं लेंगे। ज़्यादा थिक सेक्शन लेने से बीच बीच में हेयर छूट जाता है, इसलिए हम लोग पतला पतला सेक्शन निकालेंगे, then उसको कलर करेंगे। सो ऐसे ही करेंगे हम लोग कलर को एप्लीकेशन, पहले रूट then length. सो इस साइड भी हम लोग ऐसे करेंगे, एक साइड का हेयर को कंप्लीट हो जाए then start कर देंगे हम लोग लेंथ में एप्लीकेशन। पहले अच्छी तरह से कोम कर लेंगे। कोम करने का बेनिफिट यही है कि हर हेयर में कलर प्रॉपर लग जाता है। कहीं अगर हेयर कलर होना छूट गया है तो वो कोम से इमल्सीफाई हो जाता है सही से। सो इसलिए जब भी आपको फुल कलर भी कर लीजिएगा तो भी उसको कोम कीजिएगा ग्लोबल का टाइम।
सो, इसको और एक तरीके से किया जाता है। अगर किसी ने मोटा मोटा सेक्शन लेके हाईलाइट कर मतलब ये कलर कर रहे हैं तो आप जैसे मैं कर रहा हूँ पहले आप हॉरिजॉन्टल कर सकते हैं, उसके बाद सेकंड कलर जो आप एप्लीकेशन करेंगे मतलब रीचेक कीजिएगा तो वो आप वर्टिकल भी कलर लगा सकते हैं। इससे क्या होता है आपका टाइम बहुत ज़्यादा जाता है, लेकिन गलती का चांस बिल्कुल नहीं रहता है। और अगर मेरे तरह कीजिएगा तो पतला पतला सेक्शन लेके कीजिएगा तो इससे भी कलर बहुत अच्छा आएगा। देख रहे हैं जितना भी हेयर सेक्शन को मैं कर रहा हूँ उसके बाद कोम करके फिर से इमल्सीफाई कर रहा हूँ, जिससे कलर इवन हो जाए। सो ये तो पहले डार्क कलर है, इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ये आपको ध्यान देना है कि आप जब भी फैशन कलर कर रहे हैं तो आपको इसी टेक्निक से करना है कि कोम करने से हेयर में पूरा इक्वल कलर लगता है, कहीं ज़्यादा कहीं कम ऐसा नहीं होता है। तो इसीलिए कोमिंग मस्ट है, कलर टाइम कोम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो ये हम लोगों का हेयर पार्टिंग का सेक्शन हो गया, मतलब प्रोफाइल का हो गया, सॉरी रेडियल का हो गया, रेडियल सेक्शन कंप्लीट हो गया। Then हम लोग बैक साइड में स्टार्ट करेंगे। इसको भी हम लोग पहले आउटसाइड को कलर करेंगे, जिससे छोटा छोटा हेयर बाहर ना निकल निकल पाए, जिससे हम लोग को कलर करने में इजी हो। इसको भी सेम टेक्निक से करेंगे और छोटा छोटा हॉरिजॉन्टल सेक्शन लेके पहले रूट में कलर करेंगे, देन टी टी आई मतलब take to immediately roots to end करेंगे। सो पतला पतला सेक्शन लेके हम लोग पहले रूट टचअप करेंगे, देन लेंथ में कलर करेंगे एक साथ। सो यही बेसिक टेक्निक है जिसको आपको फॉलो करना है। ग्लोबल का टाइम, कलर करने का टाइम दो तीन चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट होता है। पहला होता है सेक्शन, कि आप कैसा सेक्शन ले रहे हैं, कितना मोटा सेक्शन ले रहे हैं कि पतला सेक्शन ले रहे हैं। दूसरा होता है आपका कलर मिक्सिंग, मतलब सबसे मेन होता है जो होता है वो कलर मिक्सिंग, जो आप मिक्सिंग कैसे कर रहे हैं। उसके बाद आता है आप सेक्शन कैसा ले रहे हैं, फाइन सेक्शन ले रहे हैं कि थिक सेक्शन ले रहे हैं, इसका ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद होता है आप कलर एप्लीकेशन कैसे कर रहे हैं।
आप कलर को कैसे एप्लीकेशन कर रहे हैं, मतलब एप्लीकेशन सही से हो रहा है कि नहीं हो रहा है, पूरे हेयर में कलर लग रहा है कि नहीं लग रहा है, ये तीन चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है आपका कलर कैसा आएगा। मतलब बेसिक कलर में जैसे आपका ये ग्रे कवरेज हो गया, या फिर कुछ भी डार्क कलर का कुछ भी कलर हो गया जो डार्क शेड में होता है, तो वो ये तीन चीज़ उसमें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। सो ये तीन चीज़ अगर आपने सही किया तो आपका रिज़ल्ट सही आएगा। अगर इसमें आप तीनों चीज़ में अगर मिक्सिंग ही सही से नहीं किए हैं तो कलर बिल्कुल भी नहीं आएगा। अगर आप सेक्शन थिक ले लिए तो जहाँ कलर नहीं लगा वो कलर नहीं आएगा। अगर इमल्सीफाई सही से नहीं किए तो कुछ कुछ बीच बीच का हेयर में कलर नहीं आएगा, रूट में तो आएगा बट लेंथ में नहीं आएगा। सो ये तीनों चीज़ को आपको प्रॉपरली फॉलो करते हुए कलर को करना है, किसी चीज़ को आप स्किप नहीं कर सकते हैं। सो ऐसे करके हम लोग इस साइड भी करेंगे, कोम करेंगे, अच्छी तरह से कोम करेंगे, देन लेंथ में कलर को एप्लीकेशन शुरू करेंगे। देख रहे हैं मैं पूरा रूट से कोमिंग कर रहा हूँ। सो इसके बाद हम लोग क्राउन एरिया का एक सेक्शन हॉरिजॉन्टल सेक्शन लिफ्ट करेंगे, उसको कलर एप्लीकेशन करेंगे, देन इमल्सीफाई करेंगे। सो प्रॉपरली आपको इमल्सीफाई करना है। कलर को इवन लाने के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपका इमल्सीफाई। सो आप कैसे इमल्सीफाई करते हैं उसका ऊपर भी डिपेंड करता है कि आप कैसा इमल्सीफाई कर रहे हैं। सो ऐसे करके हम लोग इस साइड को कंप्लीट करेंगे। सो जब इस साइड का हो जाए तो देन हम लोग दूसरा साइड भी शुरू करेंगे सेम टेक्निक से। सो इसको मैं जो रिंग रिंग करके रख रहा हूँ ये आप कैसे भी छोड़ के रख सकते हैं। वो मैं इसको इमल्सीफाई करके रिंग जैसा कर दे रहा हूँ जिससे क्लाइंट का मतलब स्किन को टच ना करे कलर। ऐसा कोई बात नहीं है जो आपको ऐसे ही रखना है, आप कैसे भी रख सकते हैं। सो, इस साइड भी हम लोग वैसे करेंगे, पहले आउटसाइड कलर करेंगे।
ये कान का बीच में मैंने कॉटन डाला है क्योंकि एयर पे जाते कलर ना लगे, मतलब कानों में जाते कलर ना लगे, इसलिए मैंने कलर को पहले ही हम लोगों ने कानों के ऊपर एक कॉटन को रख दिए हैं। सो इस साइड भी सेम करेंगे, छोटा छोटा हॉरिजॉन्टल सेक्शन लेके कलर को एप्लीकेशन करेंगे। सो, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, पास में रखा हुआ बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा, जिससे मेरा जो भी नेक्स्ट वीडियो आए वो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कैसा हुआ है। अगर आपको मेरा वीडियो हेल्पफुल लगे तो अपना फ्रेंड्स लोगों में शेयर शेयर कर दीजिएगा, जिससे उनको भी कुछ सीखने का मौका मिलेगा, मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा कि नेक्स्ट वीडियो में जल्द से जल्द आऊँ। सो सो ऐसे करके हम लोग कलर को एप्लीकेशन करेंगे। सो, जब हम लोग का इस साइड भी हेयर को कलर हो जाए उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे लेंथ में। सो, पहले का हम लोग करेंगे कोमिंग, अच्छी तरह से कोम करेंगे। देन हम लोग ऊपर से एक हॉरिजॉन्टल सेक्शन लेकर निकाल के उसको कलर करेंगे। सो, यही सेम टेक्निक से फुल हेयर में हम लोगों को कलर करना है। सो, जैसे हम लोगों ने उस साइड किया है इस साइड भी वैसे करेंगे। सो, देख सकते हैं सेम टेक्निक से कलर कर रहे हैं, पहले रूट देन लेंथ। सबसे मेन बात इमल्सीफाई, प्रॉपर वे से आपको इमल्सीफाई करना है। आपको जब तक ला आप खूब खुद नहीं सेटिस्फाई हो तब तक ला आपको इमल्सीफाई करना है कि फुल हेयर में कलर हो चुका है। सो, उसका बाद आप सेकेंड हेयर में कलर कीजिएगा, मतलब सेकेंड सेक्शन में कलर कीजिएगा। एक बार आप खुद सेटिस्फाई हो जाए आपका इमल्सीफाई से, देन आप दूसरा सेक्शन को कलर कीजिएगा। सो, ऐसे करके हम लोगों को क्लाइंट को 35 मिनट के लिए वेट करना है, वेट करवाना है 35 मिनट। सो ये Majirel का जो कलर डेवलपिंग टाइम है वो है 35 minute. So after complete 35 minute then हम लोग 30 मिनट के बाद ही हम लोग इसको इमल्सीफाई करेंगे। इससे क्या होगा, स्कल्प में अगर कहीं कलर लग गया है तो ये कलर कलर को काट के उसको क्लीन कर देगा, मतलब स्कल्प में कलर लगा हुआ नहीं रहेगा। सो, जब मैं वॉश करूँगा तब आप देख सकिएगा कि कलर उतना ज़्यादा हेयर में मतलब स्कल्प में नहीं है, स्कल्प पूरा डार्क नहीं दिखेगा।
सो यही बेस्ट वे है ये कलर वॉश करने से ठीक पाँच मिनट पहले, मतलब थर्टी फाइव मिनट जैसे छोड़ा जाता है कलर को डेवलप होने के लिए, सो आप थर्टी मिनट बाद इसको इमल्सीफाई कीजिए सही से। सो, जैसे बहुत सारा क्लाइंट होता है जो कलर करके उनको पार्टी में जाना है, लेकिन कलर किए हुए हैं उनको समझ में नहीं आना चाहिए, मतलब किसी को दिखना नहीं चाहिए ये उन्होंने कलर किया है। तो उस दौरान आप कैसे करेंगे, ऐसे करेंगे, थर्टी मिनट हो जाए उसका पूरा हेयर को सही से इमल्सीफाई कर दीजिएगा, अच्छी तरह से इमल्सीफाई कर दीजिएगा। सो, जब इमल्सीफाई पूरा हो जाए देन हम लोग just two to three minute के लिए वेट करेंगे, मतलब दो तीन मिनट के लिए हम लोग इमल्सीफाई करेंगे और जो पाँच मिनट में दो तीन मिनट बचेगा उस उसको हम लोग छोड़ देंगे। से उसके बाद करेंगे हम लोग वॉश। सो पहले हम लोग करेंगे प्लेन पानी से वॉश करेंगे। सो वॉश करने के टाइम भी हल्का सा इमल्सीफाई कर लेंगे रूट का सामने सामने। सो अपना फुल सेटिस्फेक्शन के लिए थोड़ा थोड़ा सामने इमल्सीफाई करेंगे, उसके बाद हम लोग प्लेन पानी से इसको वॉश करेंगे। सो, पहले हम लोग प्लेन पानी से वॉश करेंगे। सो प्लेन पानी से वॉश करने के बाद एक बार जब प्लेन पानी से वॉश हो जाए हेयर, सो कंप्लीट हो जाए, देन हम लोग करेंगे प्रो क्लासिक का शैम्पू। सो ये है Loreal professional का प्रो क्लासिक शैम्पू। सो इसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं कलर वॉश करने का टाइम। सो इसका काम जो है वो है कलर को, कलर ब्लीडिंग को स्टॉप करना। जो अभी तक हेयर में कलर प्रोसेस हो रहा था उसको स्टॉप कर देता है ये प्रो क्लासिक शैम्पू। सो हमेशा ही Majirel का कोई भी कलर कीजिए तो आप इस उसमें प्रो क्लासिक शैम्पू से उसको वॉश कीजिएगा। सो पहले कलर करने का टाइम हम लोग करेंगे क्लींजिंग शैम्पू, देन हम लोग कलर को वॉश करने का टाइम करेंगे pro classic shampoo. Then client अगर रिपीटेड आता है जो उनको मतलब उनको होम केयर में कोई शैम्पू देना है तो हम लोग उसको विटामिनों का शैम्पू देंगे। तो वॉश करने के बाद ब्लो ड्राई करके सो देख सकते हैं कैसा रिजल्ट आया है, फुल GREY कवरेज हो गया है।
वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके बताइए कैसा हुआ है। So thank you for watching.